आज के वीडियो में हम देख रहे हैं Vendor Credits कैसे पास किया जाता है। Vendor Credits या डेबिट नोट। आपने परचेज बिल रिकॉर्ड कर रखा है, अब उस परचेज बिल के अगेंस्ट आपके वेंडर ने आपको क्रेडिट नोट दे दी। अगर वेंडर आपको क्रेडिट नोट देता है तो आप रिकॉर्ड करते हो आपके बुक्स में डेबिट नोट। जोहो उसे कहलाता है वेंडर्स क्रेडिट, यानी वेंडर ने जो क्रेडिट नोट दी है उसे आपको रिकॉर्ड करने के लिए आपको जाना है परचेसेस में और वेंडर क्रेडिट में। अब वेंडर क्रेडिट जो है दो प्रकार की होती है, यानी एक या तो बिल टू बिल होगी, यानी कोई परचेस बिल के अगेंस्ट कोई वेंडर क्रेडिट आई होगी, या एक से ज्यादा मल्टीपल परचेस बिल्स के अगेंस्ट एक वेंडर क्रेडिट आई होगी। ठीक है, अगर एक ही कोई बिल के अगेंस्ट वेंडर क्रेडिट आई है तो आप उस पर्टिकुलर परचेस बिल में जाइए और उस परचेस बिल के मोर ऑप्शन में आपको ऑप्शन मिलेगा क्रिएट वेंडर क्रेडिट। ये जैसे आपने कर दिया तो पूरा का पूरा जो परचेस बिल है जिस हद तक अभी तक पेमेंट नहीं हुआ है, यानी मान लो अगर फिफ्टी थाउजेंड का बिल है और उसमें से फोर्टी थाउजेंड पे कर दिया है आपने तो दस हजार की वेंडर क्रेडिट बन जाएंगी। अगर कुछ भी पे नहीं किया है तो पूरा का पूरा ऑटोमेटिकली वेंडर क्रेडिट बन जाएगा। यानी ये मेरा परचेस बिल था बारह हजार छह सौ रुपये का, अब इसको मैंने एक रुपया भी पेमेंट नहीं कर रखा था तो पूरा का पूरा बन गया वेंडर क्रेडिट। अब मैं स्टार्टिंग से दिखा रहा हूँ, यहाँ पे वेंडर नेम है, सोर्स ऑफ सप्लाई, ये सारी चीजें परचेस बिल से आ रही है। ठीक है, इसे छेड़ने की जरूरत नहीं है। ये परचेज क्रेडिट नोट नंबर ये आपको फीड करना है, आपने वेंडर ने जो क्रेडिट नोट दी है उसका नंबर आपको यहाँ पे फीड करना है। तो एग्जाम्पल के तौर पे ये नंबर हुआ, उसकी डेट यहाँ पे फीड करनी है। ठीक है, अब ये जो आइटम है, क्या ये आइटम वापस जा रहा है? अगर आइटम वापस जा रहा है तो आपने यहाँ पे आइटम सिलेक्ट कर रखा है। सिक्सटी पीसेस हम लोग ने परचेज बिल में खरीदे थे, सिक्सटी में से मान लीजिए अगर कुछ वापस जा रहे हैं, यानी सिर्फ सिक्स पीसेस वापस जा रहे हैं, तो इसको मैं चेंज करके छह पीस कर रहा हूँ, बाकी सारी चीजें सेम रहेंगी। ठीक है, अब छह पीस के जगह पे अगर पूरी की पूरी कंसाइनमेंट वापस जा रही है तो सिक्सटी पीस क्वांटिटी कर दूंगा, अगर कुछ वापस जा रही है तो मैंने छह पीस कर दिया है, छह पीस रिटर्न हो रहे हैं मेरे, तो बारह सौ साठ रुपए का मेरा क्रेडिट नोट बन जाएगा। इसमें जो क्रेडिट नोट आ रखी है आपको वेंडर से, उसको यहाँ पे आपको अटैच करना है सॉफ्ट कॉपी में और इसे सेव करना है। वेंडर क्रेडिट बन गई अगेंस्ट परचेस बिल। अब अगर कोई एक बिल के अगेंस्ट नहीं हो तो कैसे करेंगे? वेंडर क्रेडिट के अंदर आपको आके न्यू ऑप्शन सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आप सिलेक्ट कर लीजिए आपके वेंडर का नाम, तो अपना फेवरेट है रिलायंस इंडस्ट्रीज। यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है बिल टाइप, क्योंकि आपके पास बिल नंबर नहीं है, क्योंकि एक बिल नहीं है, एक से ज्यादा है, तो आपको सिलेक्ट करना है बिल टाइप। बिल टाइप का मतलब क्या होता है कि आपका जो परचेज बिल जो था वो किस प्रकार का था GST के अंदर। क्या आपका वो परचेज बिल रजिस्टर्ड पार्टी से आया था, एसईजेड से आया था, एक्सपोर्ट वाला था, बी टू सी था, बी टू सी अदर्स था, कौन सा था? अगर बी टू सी अदर्स यानी small, B to C unregistered, B to C small था तो आपको B to C others select करके आगे बढ़ना है। अगर वो रजिस्टर्ड था तो आपको रजिस्टर्ड सिलेक्ट करना है। इसका कारण क्या है कि ये क्रेडिट नोट जो है उसके रिस्पेक्टिव जगह पे GST रिटर्न में जाके बैठ जाएगी। ठीक है, तो मान लीजिए मेरा ये रिलायंस इंडस्ट्रीज रजिस्टर्ड था तो मेरा बिल टाइप रजिस्टर्ड हो गया। क्रेडिट नोट नंबर मैं यहाँ पे दे दूंगा।
इसमें डेट आ गई, किस चीज़ के लिए मुझे क्रेडिट नोट मिल रहा है। मान लो मुझे कोई डिस्काउंट मिल रहा है तो मैंने डिस्काउंट लिख दिया, या फिर मुझे वो वेंडर का लेजर क्लियर करना है तो मैंने उस हिसाब से यहाँ पे डिस्काउंट रिकॉर्ड करके उसको क्लियर कर दूंगा मैं। अकाउंट, किस अकाउंट को मुझे इस, इस क्रेडिट नोट के थ्रू किस अकाउंट को डेबिट करना है, तो मुझे परचेज डिस्काउंट इस लेजर को डेबिट करना है। आप कोई भी लेजर सिलेक्ट कर सकते हो। कितने रुपए का डिस्काउंट मिल रहा है, फाइव थाउजेंड रुपीज़ का है। उस पर GST है, हाँ है। अगर नहीं हो तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है out of scope, without GST की क्रेडिट नोट, ठीक है। अगर GST है तो GST का परसेंटेज सिलेक्ट करके आगे बढ़ना है। सॉफ्ट कॉपी जो आई है वो यहाँ पे अटैच करनी है। अब मान लीजिए अपने GST है तो ये सिलेक्ट कर लिया मैंने, ठीक है। GST कब नहीं होता, फाइनेंशियल क्रेडिट नोट्स के सिनेरियो में, जब आपका टाइम उलट निकल चुका रहता है और उसके बाद अब जो आप क्रेडिट नोट बनाते हो तब आपको उसको आउट ऑफ स्कोप करना है। ये बन गई मेरी credit note, as simple as that. अब ये जो क्रेडिट नोट है इसमें जो क्रेडिट्स है फाइव थाउजेंड नाइन हंड्रेड, ये मुझे अप्लाई करने हैं वो सारे परचेज बिल्स के अगेंस्ट, तो मैं वो वेंडर के अंदर जाके रिस्पेक्टिव बिल्स के अगेंस्ट अप्लाई कर सकता हूँ। जबकि जो पहले वाली क्रेडिट नोट थी जो हम लोग ने बनाई थी वो ऑटोमेटिकली अप्लाई हो गई वो परचेस बिल के अगेंस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे क्रेडिट रिमेनिंग जीरो है, बट जबकि अभी वाली जो बनाई है वहाँ पे पूरे के पूरे क्रेडिट अभी भी बाकी है उसको अप्लाई करने के लिए। Zoho Guru की तरफ से सभी को टाटा, बाय बाय।